वहां पे वहां पे वहां पर लोग दिखा रहे थे वन प्लस फाइफी का नया स्टार वर्स एडिशन आप जानते हैं कि नया मूवी आया है स्टार वर्स जेड़ाइ तो उसी से रिलेटेड वो नया आया है तो अगर आप जानते हैं वन प्लस फाइफी को तो बहुत ही अच्छा फोन है इंस्पेक्स वाइफ बहुत अच्छा है बट उसमें प्रॉब्लम यही है कि वो सिर्फ एक ही कलर में आता है और वो है ब्लैक कलर और यह ऐसा एक चीज है कि अगर आपको नया कलर चाहिए वन प् काला है तो अगर मैं बात करूँ लुक और फील की तो फ्रेंट में सेम चीज है वही आपको मिलेगा 18-9 वाला डिस्पले फ्रेंट में बेजल वही ब्लैक है लेकिन स्क्रीन को अगर आप ध्यान से देखोगे तो उसमें कुछ अलग अलग नए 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 वन प्लस के वालप अगर आप फोन को हाथ में लोगे तो बहुत ही गृपी है ब्लैक की तरह स्लिपरी नहीं है तो आपको केस लगा जरूरत नहीं इनकेस अगर आपको डर है कि हाथ से स्लिप हो जा है तो ऐसा दिलकुल नहीं होने वाला है बैक में वही सेम 16-megapixel के ड्यूल कैमरा से बन प्लस का लोगो जो कि अब black color में हो चुका है पीछे fingerprint scanner है और नीचे में है Star Wars का branding जो की cool लग रहा है white की पर red it's completely awesome yes volume rockers power button ये दोनों black है लेकिन जो alert slider है वो कर दिया गया है completely red जो की अपने आप में ही इतना cool लगता है क्यूंकि आपको पता है कि red and white इतना अच्छा color combination है तो camera's देखा front camera भी काफी अच्छा था back camera भी काफी अच्छा था और phone को grip phone को हाथ पे लेने से एकदम premium feel आ रहा था बहुत ही अजीब सा लेक बहुत ही अच्छा texture मिलता है very ना ज्यादा slippery है ना ज्यादा rough है it's on the middle वह अगर आप हाथ मिलोगी तो आपको खुद को समझ आएगा in terms of looks अगर मैं बात करो तो 10 on 10 जैसे मैंने भी आपको बोला कि black, red and white का जो theme है वो completely awesome लग रहा है और अगर मैं बात करो specs की तो specs wise यह बिल्कुल same to same device है snapdragon 835 है 8GB का RAM है 128GB का internal storage है और दोनो camera 16MP का dual camera है LED flash और completely सब कुछ एकदम same to same specs है बस आपको क्या मिल रहा है कि एकदम brand new refresh look OnePlus 5T का white, red, black it's completely awesome तो अब एक सवाल दिमाग में आएगा कि यह phone किसके लिए है वैल यह उनके लिए है जो obviously Star Wars के बहुत बड़े fan है एक time में मैं भी देखता था बट बीच में छूड या तो अब बीच से देखने में फाइदा नहीं second बात अगर मैं यह phone लेता तो मैं लेता कलर के लिए क्योंकि alert slider जो red कलर का है white के साथ वो कमाल के लग रहा है पीछे OnePlus का black कलर का logo इन कलर वाइस यह phone killer है अगर मैं लेता तो obviously color की वैसे लेता क्योंकि OnePlus 5T का जो basic version है वो black color है मैं black से bore हो चुका हूँ completely but मैं यह phone color के वैसे लेता और अगर आप Star Wars के fan है तो आप दरूर लीज़े यह phone available है highest variant पे मतलब 128 GB में ही यह phone का limited edition available है और आपको 1000 रुपए extra देना पड़ेगा मेरे असाब से वर्ट है क्योंकि use करने पर यह phone काफी awesome है looks में भी काफी awesome है especially यह limited edition के release के बाद तो limited edition है जल्दी से ले लो अगर आपको लेना है color wise specs wise it's completely awesome it's a killer package तो guys इस वीडि और बस subscribe करो team के हिस्ता बन जा और एक साथ जाएंगे उपर मजाएगा बात thank you for watching and stay tech ever forever